जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों जो चार्ट आप देख रहे हो ना वो ही चार्ट मैं देख रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं प्रॉफिटेबल हूँ और आप प्रॉफिटेबल नहीं हो। अब दोस्तों आज की लाइव स्ट्रीम जाके आप देख लो, 8 दिसंबर 2023 को मैंने इस कैंडलस्टिक पैटर्न में आपको बोला था कि यहाँ से मार्केट अगर इसका लो टूटा ना तो रिवर्स हो जाएगा, डाउन साइड के लिए चला जाएगा।
सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल है। अब, अब ये कैंडल है ना, ये कैंडल लास्ट कैंडल है, ये वाली कैंडल अगर इसको तोड़ता है ना, इसको तोड़ता है तो फिर थोड़ा बहुत और मोमेंटम इसके अंदर आ जाएगा। नहीं, ये वाली कैंडल लास्ट अंदर, ठीक है। अभी बस यही कैंडल इसको रिवर्स करेगी ना, तो ये कैंडल ही इसको रिवर्स करेगी इस तरीके से, ये कैंडल ही रिवर्स करेगी, करेगी तो करेगी तो ये कैंडल ही इसको रिवर्स करेगी भाई, ये वाली कैंडल है तो यही रिवर्स करेगी, करेगी तो।
तो दोस्तों जैसे ही देख लो इसका कैंडल का लो टूटा और मार्केट बुरे तरीके से रिवर्स हो गया था। तो दोस्तों अगर आप एक कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, तो एसएससी का सिलेबस ना बिल्कुल सेम है, लेकिन फिर भी कुछ लोग एसएससी की जॉब लग जाते हैं और आप लग नहीं पाते हो, क्योंकि दोस्तों जो लोग पढ़ रहे हैं ना तो उसकी स्किल मैटर करती है कि वो किस तरीके से पढ़ रहे हैं, उनका माइंडसेट किस तरीके से, तो वही माइंडसेट आपका नहीं है तो उस वजह से आप जॉब नहीं लग पाते हो। तो दोस्तों इसी तरीके से यहाँ पर trading में है, मैं चार्ट को किस नज़रिए से देखता हूँ, मैं किन किन टूल्स को यूज करता हूँ जिन वजह से मैं ये ऐसा एनालिसिस कर पाता हूँ और मैं एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर हूँ। तो दोस्तों स्किल चार्ट को देखने की चीज़ें बहुत मैटर करती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैं जब मोबाइल में चार्ट देखता था ना तो मैं किन किन टूल्स को यूज करता था और मैं कौन कौन सी सेटिंग्स करके रखता था। दोस्तों ये वीडियो ना beginners के लिए बहुत ज़रूरी है, जो मतलब stock market में आए हैं ना तो उनको बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि चार्ट में कौन कौन सी सेटिंग्स करनी चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों आप लाइक भी कर देना और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर देना। और दोस्तों आप सबको पता होगा कि स्पेशल टेन के नाम से मैंने दो मंथ पहले एक बैच स्टार्ट किया था trading का। तो दोस्तों उन दस में से छह लोग अब की बार प्रॉफिटेबल थे और उनका पीएनएल मैंने आपको Telegram ग्रुप में सेंड कर दिया। तो दोस्तों उनका बैच लगभग खत्म सा हो चुका है, तो मैंने एक नया बैच स्टार्ट किया है। अब की बार भी वही दस लोगों का बैच होगा। तो अगर आप उसमें ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको ये नंबर दिख रहा होगा, आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों चार्ट देखने के लिए आपको सबसे पहले ऐप की जरूरत होगी, तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ऐप में जाना है। और दोस्तों प्ले स्टोर ऐप में जाने के बाद में आपको यहाँ पर tradingview लिख देना है, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा, आपको tradingview पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों आपको ये ऐप डाउनलोड कर लेना। तो ये ऐप हमारे में पहले से इंस्टॉल है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इस ऐप में आने के बाद में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि मैंने Nifty, bank Nifty, fin Nifty, Sensex, mid cap, Nifty one, India VIX, HDFC bank, Reliance bank, ICICI bank, euro USD, Dow Jones और बीटीएसडी। तो यहाँ तक इससे ऊपर तो आईसीआईसीआई बैंक से ऊपर जितने भी चार्ट आपको ये दिख रहे हैं ना, आपको इन सबको कॉपी में लिख लेना, ठीक है। और आपको यहाँ ये प्लस का चिन्ह दिख रहा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है, जैसे कि मैं निफ्टी को आपको ऐड करके बता रहा हूँ, एन I F T Y, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा, तो जो ये प्लस का चिन्ह है ना, इस पे क्लिक करके आपको ऐड कर लेना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा निफ्टी ऐड हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको निफ्टी पे क्लिक करना है आपको, क्योंकि एक बिगिनर को निफ्टी पे ही trading करनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको जूम का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो ये चार्ट हमारा जूम हो चुका है, तो मैं इसको लैंडस्केप मोड में कर देता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, ये हमारा चार्ट लैंडस्केप मोड में हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आज आपको पता होगा कि मैंने आपको इस कैंडल में बोला था कि यहाँ से मार्केट नीचे चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखो, आपको ये ऐसा एनालिसिस करने के लिए आपको कौन कौन से टूल्स की, कौन कौन से सेटिंग्स की जरूरत होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको टाइम फ्रेम दिख रहा होगा, तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको जो ये पांच मिनट का टाइम फ्रेम है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, वन आवर का टाइम फ्रेम है और वन डे का टाइम फ्रेम और वन वीक का, ठीक है। तो आपको ये ये टाइम फ्रेम ही यूज करने हैं और आपको इन आपको चाहो तो इनको फेवरेट्स में डाल लेना, ठीक है। पांच मिनट का टाइम फ्रेम दोबारा बताता हूँ, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम, वन आवर का टाइम फ्रेम और वन डे का टाइम फ्रेम और वन वीक का टाइम फ्रेम, ये सब मैं मेरे एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मैं वन मिनट और तीन मिनट का टाइम फ्रेम यूज नहीं करता हूँ। तो आप अगर इनको यूज करते हो तो आप इनको भी फेवरेट्स में डाल सकते हो, ठीक है दोस्तों। यहाँ से मैं हटा देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर ये चिन्ह दिख रहा होगा, ये पेंसिल सबसे काम की यही चीज है और यहीं से आपको उन टूल्स को ऐड करना है। तो इस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ट्रेंड लाइन, ठीक है, horizontal line, horizontal ray, parallel channel, Fib retracement, trend based Fib extension, brush, path, rectangle, text आपके काम नहीं आएगा, इसको रहने देना। प्राइस लेवल ये भी काम आपके नहीं आएगा, एरो मेकर आपके काम आएगा, इसको ऐड कर लेना। लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन और प्राइस रेंज, इन सबको आपको ऐड कर लेना, ठीक है। यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइंस में ये ये चीज मिल जाएगी यहाँ पे, और गेन एंड फिबोनाचीज में आपको ये मिल जाएगा, ज्योमेट्रिक शेप्स में आपको ये सब मिल जाएगा, एनोटेशन में ये मिल जाएगा आपको। तो ये सब आपको ऐसे कैसे मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा शो ऑन चार्ट, ठीक है। यहाँ पे शो करने के लिए इस पे आपको क्लिक then, कर देना है।
तो यहाँ पर ये सब चार्ट के ऊपर आ चुके हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों अगर आपको कोई भी इंडिकेटर इस चार्ट पर ऐड करना है ना, तो आपको जो ये चिन्ह दिख रहा होगा इस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद में जैसे कि ये ऊपर मैं सर्च कर सकता हूँ, यहाँ पर M O V I N G moving average. अगर आपको मूविंग एवरेज ऐड करना है तो यहाँ पर ये आ चुका है, इस पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। ये थोड़ा आगे आ रहा होगा लेकिन आपको दिख रहा होगा। तो ये मैंने क्लिक किया मूविंग एवरेज पे, तो ये आपका मूविंग एवरेज ऐड हो चुका है, ठीक है। ये देखो ये आपका मूविंग एवरेज आ रहा होगा। अब दोस्तों दूसरी जो चीज है ना, आपको इन पे कैंडल्स पे क्लिक करना है डबल बार। तो दोस्तों डबल बार कैंडल्स पर क्लिक करने के बाद में आपको ये चीज दिख रही होगी, ये ओपन होके आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो ये बैकग्राउंड दिख रहा होगा सॉलिड चाहिए या आपको ग्रेडियंट वाला चाहिए, ठीक है। तो हमें सॉलिड चाहिए बिल्कुल। तो यहाँ पे आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, जैसे ब्लैक करना चाहो तो आप जो ब्लैक कर सकते हो, और अगर आपको व्हाइट चाहिए, जैसे मेरे व्हाइट ऐड हो रहा है, तो आप कोई सा भी चार्ट का कलर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं व्हाइट ही रहने देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको सिंबल्स में दिखेगा colour based previous close, body, border, wick, सब आपको ऐसे कह रहे रहने देना। लास्ट आपको चाहिए प्रीवियस डे क्लोज, और ये वाला आपको चाहिए नहीं, ठीक है। ये वाले सब आपकी ऑफ होने चाहिए, ठीक है। ये मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूँ। और टाइम जोन आप कर लेना कोलकाता का, ठीक है। यहाँ पर आपको स्टेटस लाइन में लोगो, अगर आप चार्ट पे चाहते हो कि यहाँ पे जो ये आ रहा है ना ऊपर निफ्टी फिफ्टी, अगर ये लोगो चाहिए तो इसको आप लगा सकते हो। तो लोगो मैंने लगा दिया। टाइटल चाहिए आपको तो यहाँ पे देखो मैं इसको क्लिक करूंगा तो वो टाइटल भी हट जाएगा, तो टाइटल हमें चाहिए। Open market status, O H L C volume, volume नहीं चाहिए हमें, लास्ट डे चेंज वैल्यू नहीं चाहिए हमें, टाइटल, आर्ग्यूमेंट, वैल्यूज, बैकग्राउंड, ये सब भी आपको जो जो मैंने कर रखे हैं ना ये सब काम के हैं, और आपके ये ये सब ओपन होने भी चाहिए, ठीक है। स्केल्स में यहाँ पर देख लीजिए आपकी ये सब बंद होनी चाहिए, केवल इंडिकेटर है फाइनेंशियल वैल्यू आपके चालू होनी चाहिए, और count down to bar close ये भी चालू होने चाहिए। कैनवास में आपको जो दिख रहा होगा, कैनवास में जो ये लाइंस है ना ये आ रही आ रही है, तो इनको आप हटा सकते हो नन करके। तो वो देखो सारा चार्ट आप बिल्कुल क्लीन हो चुका है आपका, ठीक है। तो आपको बिल्कुल क्लीन रखना है चार्ट को, ठीक है। और यहाँ पर क्रॉस हेयर जो ये वाली लाइन आती है ना, ये क्लिक करने के बाद में इसकी ये सेटिंग्स है, अगर आप इसको बिल्कुल ऐसे करना चाहते हो साफ तो ऐसे करके और ऐसे करके रख सकते हो, ठीक है। तो जैसे मैंने कर रखा है तो मैंने इसको यहाँ पे ये देखो ये कर रखा है थ्री वाला पे, ठीक, इसकी मोटाई, और यहाँ पर मैंने इसको डॉट लाइन में कर चुका है, ठीक है। तो ये आपको ये सब करने के बाद में ओके कर देना है, ठीक है दोस्तों। अब देखो दोस्तों यहाँ पे जो आपकी जो ये लाइंस है ना, ये लाइंस, ये वाली चीजें, ट्रेंड लाइन आपके क्या काम आती है, ट्रेंड लाइन आपके काम आएगी ऐसे ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में हॉरिजॉन्टल लाइन आपको मार्केट में एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ करने के लिए, तो यहाँ पे ये मैं हॉरिजॉन्टल लाइन सपोर्ट के लिए काम आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपको ये थ्री डॉट दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करने के बाद में इसको आपको फुल स्क्रीन मोड में भी कर लेना, ठीक है। शॉर्ट पोजीशन ये है लॉन्ग पोजीशन वाली, ठीक है, और ये शॉर्ट पोजीशन है।
अपना जो टारगेट डिसाइड करने के लिए। यहाँ पर प्राइस का कैलकुलेशन का है कि हमें कितनी प्राइस का यहाँ पर मार्केट मूव कर चुका है, तो ये प्राइस कैलकुलेशन के हमारे काम आ जाएगा, ठीक है। और ये हमारे ये वाली लाइन इधर की साइड नहीं रहती है, बिल्कुल इस साइड की रहती है, ये इसके काम आ जाएगा। और ये पैरेलल चैनल है, चैनल बिल्कुल विक से विक ड्रॉ करने के लिए हमारी ये चीज काम आएगी, ठीक है। तो ये पैरेलल चैनल हम आपके पास में होना बहुत ही जरूरी है। इसके बाद में ब्रुश काम आ सकती है आपके, कुछ भी कोलगेट वोलगेट दांत साफ करने की <laughs> तो ब्रश तो चाहिए ही, काम आ सकती है। और यहाँ पर ये चीज हमारे बैक टेस्ट करने के लिए आएगी। तो बैक टेस्ट जब मैं करता हूँ, जहां पर मेरी एंट्री बिल्कुल सही होती है तो मैं उसको ग्रीन एरो मार्क कर देता हूँ। अगर जहां पे मेरा एसएल हो चुका है ना तो वहां पे मैं एरो मार्क कर देता हूँ, ये वाली इसको कलर कर देता हूँ मैं रेड वाला। तो ये बैक टेस्ट करने के काम आएगी ये एरो बिल्कुल। तो ये एरो आपके पास में होनी ही चाहिए, जरूर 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 काम आएगी बहुत। और ये फिब रिट्रेसमेंट है, फिब आपके लिए चाहिए तो ये फिब मैंने कर दिया है। और फिब की अगर मैं आपको सेटिंग्स बताऊं तो दोस्तों ये हमारे फिब की सेटिंग्स है, आपको ये वाले फिब की सेटिंग्स कर लेने जीरो, जीरो पॉइंट पांच, जीरो पॉइंट छह सौ अट्ठारह, वन, तो ये सब फिब की आपको सेटिंग्स कर लेनी। इसके बाद में ओके। और ये जो अगला है फिब एक्सटेंशन, ये मार्केट का कहाँ तक मूव करेगा वो हमारे डिसाइड करने में काम आता है कि मार्केट अगर यहाँ से ऊपर तक जाएगा ना तो वो कहाँ तक आएगा। जैसे कि अगर मैं इसको क्लिक करके यहाँ पर इसके हाई को ले लेता हूँ और इसके लो को मैं यहाँ तक ले लेता हूँ, तो यहाँ पर देखो मार्केट एक रेजिस्टेंस देगा, ये दिया हमें कि यहाँ पर मार्केट रुकेगा, ठीक है। तो ये चीज मैंने आपको सिखाई नहीं है अभी तक, लेकिन मैं एक दिन वीडियो बना के आपको ये चीज भी सिखा दूंगा। तो दोस्तों ये सिर्फ चीजें आपके, ये टूल, ये सब टूल आपके पास में होने चाहिए, तभी आप एक बेटर एनालिसिस कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों मैं इसी mobile se trading करता था और इसी मोबाइल से मैं चार्ट को भी देखता था। तो दोस्तों इससे जो अगला नेक्स्ट वीडियो होगा ना, मैं आपको लाइव ट्रेड करके बताऊंगा कि मैं कैसे ट्रेड लेता था इसी चार्ट को देखते देखते और कैसे मैं एनालिसिस करके रखता था, ठीक है। तो इससे नेक्स्ट वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला, क्योंकि उसमें मैं आपको केवल इसी mobile se trade लेके बताऊंगा, ठीक है। तो ये सब चीजें आपके पास में होनी ही चाहिए, ये सब चीजें कंपलसरी है। इन सभी चीजों को मैं ये एनालिसिस में यूज करता हूं, ये सारी ही की सारी चीजें आपके लिए बहुत ही काम के लिए साबित होगी। चार्ट को देखना और ट्रेड करना दोनों अलग-अलग चीजें होती है, और आप मोबाइल में केवल ये वाली चीजें यूज करके ही trading आप नहीं कर सकते हो, इसके लिए आपको परफेक्ट एनालिसिस भी चाहिए। क्योंकि दोस्तों ना, अगर मेरे को कल ट्रेड करना है ना मोबाइल से, तो मैं मोबाइल में एनालिसिस करके पहले ही रख लेता था कि मुझे कैसे ट्रेड करना है। तो मैं आपको बताऊंगा कि मैं कैसे एनालिसिस करके पहले ही रख लेता था कि मुझे कल किस तरीके से ट्रेड लेना है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि आपको कौन-कौन सी चार्ट में सेटिंग्स को ऑन करके रखना है और कौन-कौन सी सेटिंग्स को ऑन करके आपको नहीं रखना है, क्योंकि दोस्तों ये सब चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है ट्रेड लेने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।